अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज जो टॉपिक हम एक्सप्लोर करने जा रहे हैं वो है Personalized Books for Children. हमारे पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मौजूद है और उसकी वजह से हमारे पास बहुत से इंटरेस्टिंग किस्म की ऑप्शंस जो हैं वो इंटरनेट पे मौजूद हैं और जो ई बुक्स हैं वो एक किस्म की रेवोल्यूशनलाइज हो चुकी हैं इसकी वजह से। क्या चीज़ें हैं Personalized बुक, उसको हम देखते हैं, उसके फ़ीचर्स क्या हैं। इन बुक्स में होता ये है कि जब बच्चे इन ऐप्स को खोलते हैं या सॉफ्टवेयर को आ, खोलते हैं तो उसके अंदर वो बुक्स को अपने हिसाब से क्रिएट कर सकते हैं और वो बुक जो है वो उनकी पसंद के मुताबिक उसके अंदर कुछ फ़ीचर्स ऐड ऑन हो सकते हैं। अब ये क्या है डिग्री ऑफ पर्सनलाइजेशन? अब वो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लेवल का भी सॉफ्टवेयर हो सकता है, कोई बेसिक लेवल का भी सॉफ्टवेयर हो सकता है। बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लेवल की जो इंडिविजुअलाइज बुक्स हैं उसके अंदर किस किस्म की ऑप्शंस होती हैं। मिसाल के तौर पे पर्सनल एट्रीब्यूट आप शामिल कर सकते हैं। हीरो की जगह बच्चा अपना नाम एंटर कर सकता है तो वो बच्चे का कैरेक्टर जो है, जो मेन कैरेक्टर है वो बच्चे के नाम के साथ आगे आ सकता है। ड्राइंग्स हैं, फ़ोटोग्राफ्स हैं, वो आप उसके अंदर स्कैन करके ऐड ऑन कर सकते हैं। ये आपके कंप्यूटर में सेफ हैं तो वो उस डाटा से उठा लेता है। टेलर स्टोरी करेक्टर करेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो उस किस्म की चीज़ें भी मौजूद होती हैं। कुछ एस्थेटिक्स जो हैं जिसको आप चेंज कर सकते हैं, प्लॉट जो हैं वो अपनी मर्ज़ी से बना सकते हैं। आपकी जो डिजिटल बुक क्रिएट आप कर रहे हैं वो बच्चे की एज के मुताबिक उसके अंदर ऑप्शंस ऑलरेडी मौजूद होती है, या आप ऑलरेडी सेटिंग कर सकते हैं कि ये ऑप्शंस बच्चे जो हैं इस्तेमाल कर सकें जो उनकी एज अप्रोप्रिएट हों और जो उनकी रीडिंग इंटरेस्ट से मैच करते हों। आ, इसके अंदर और मज़ीद ऑप्शंस जो हैं हमारे पास क्या मौजूद हैं। आ, ये जो डिजिटल बुक हैं, ये जो छोटे बच्चे होते हैं जब हम इनको देते हैं तो डेफिनेटली इसके अंदर जो सेटिंग होती है वो ऐसी सेटिंग होती है जो बच्चे के एज के मुताबिक हो, मेंटल एज के मुताबिक हो, उनकी जो वोकेबलरी यूज़ हो रही है वो वोकेबलरी भी उनकी जो रीडिंग है और उनकी स्पीकिंग स्किल है उसकी एज के मुताबिक ही आ, इसके अंदर वो चीज़ें सेट ऑलरेडी होती हैं। इसके अंदर इंटरेक्टिव किस्म के फ़ीचर्स भी हो सकते हैं जिसमें बच्चे अपनी आवाज़ भी डाल सकते हैं, या अगर वहाँ पे डिफरेंट किस्म की वॉइसेस ऑलरेडी मौजूद हैं, साउंड्स मौजूद हैं तो वो उनको सेलेक्ट कर सकते हैं, विजुअल को सेलेक्ट कर सकते हैं, उनके कपड़ों को सेलेक्ट कर सकते हैं, उनके जो डिफरेंट किस्म के इक्विपमेंट हैं या कमरे की सेटिंग है उसको बदल सकते हैं। सो पिक एंड चूज़ की ऑप्शंस जो हैं इसके अंदर मौजूद होती हैं। इस तरीके से कहानी का जो प्लॉट है और वो सेट है, बच्चे अपनी मर्ज़ी से उसको सेट कर लेते हैं। आ, बच्चों के नाम इसके अंदर जा सकते हैं जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आ, जो ड्राइंग है आ, आप आ, उसके अंदर उसको ड्रॉ कर सकते हैं पूरी इलस्ट्रेशन को। यहाँ पे एक एग्जांपल दी हुई है, मिस्टर ग्लू एक digital personalize story telling app है। आ, इसके अंदर आप जाके देख सकते हैं किस किस्म की इंटरेस्टिंग जो है बच्चों के लिए एक्सेस मौजूद है जिसमें वो अपनी मर्ज़ी से अपनी स्टोरी को डेवलप कर सकते हैं।
कुछ ऐसी आपके पर्सनलाइज बुक फीचर्स हैं और हमारे पास ऐप्स मौजूद हैं जिनको अगर हम जान लें तो हमें हमारे लिए बेहतर होगा। जैसे कि आर स्टोरी ऐप, इसके अंदर क्या चीज़ें मौजूद हैं, इसके अंदर कंटेंट भी मौजूद है जिसको बच्चे अल्टर कर सकते हैं, कहानी को अपने तरीके से मोड़ सकते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि वो उनको एजेंसी दे रहे हैं। एजेंसी का मतलब है कि आप आपके आपके इख्तियार में कि कहानी कहाँ जाएगी। You have some power, you have a power to make a decision. कुछ डिजिटल बुक्स जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है नॉइजी क्राउ फेरी टेल ऐप है, uh, इसके अंदर एक टेम्पलेट ऑलरेडी मौजूद होता है। जब बच्चे टेम्पलेट को फिल इन करते हैं तो वो ऐप की रिक्वायरमेंट के, पब्लिशर के रिक्वायरमेंट के मुताबिक uh, जो है वो उसको प्रोसेस करता है इन्फॉर्मेशन को, और वो आगे प्रोसेस होने के बाद कहानी बच्चों की जो भी रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक चलना शुरू हो जाती है। और ऑप्शंस जो हमारे पास मौजूद हैं इसके अंदर, इसके अंदर कई हमारे पास ऐसे एडवांस ऐप भी मौजूद हैं, सॉफ्टवेयर भी मौजूद हैं जिसके अंदर जब बेहतर तरीके से डाटा गैदरिंग हो सकती है, यानी जो बच्चे इन्फॉर्मेशन ऐड ऑन कर रहे हैं उनकी तस्वीरें, उनकी आवाज़ बेहतर तरीके से ऐड ऑन हो जाती है, डॉक्यूमेंट हो जाती है, और वो फिर बच्चों की इंटरेस्ट को देखते हुए वो रीड आउट कर लेते हैं कि बच्चे का इंटरेस्ट किस तरफ है, तो वो उन्हें वही बेहतर ऑप्शंस देते हैं जिस तरफ बच्चे का इंटरेस्ट जा रहा है। आ, उसके अलावा इन ऐप के अंदर जो data as a history save हो रहा होता है वो ये हो रहा होता है कि बच्चा हर दफ़ा किस किस्म की चीज़ें इस्तेमाल करता है, कौन से कलर सेलेक्ट करता है, कौन से करेक्टर को कौन से कपड़े पहनाता है, और ये तमाम हिस्ट्री उस ऐप को, उस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बुनियादी तौर पे एक इन्फॉर्मेशन देती है कि बच्चे का मेंटल ट्रेंड ये है। सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या करती है, बच्चे की जो एक्टिविटी होती है उसको रीड आउट करते हुए अगली दफ़ा बच्चे को उसके इंटरेस्ट के मुताबिक ही ऑप्शंस प्रोवाइड करती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के यहाँ पे आपके सामने तीन फीचर हैं जो हमारे पास रीडिंग प्लेटफॉर्म के अंदर एम्बेडेड होते हैं। पहला फीचर ये है कि इसके अंदर एक एल्गोरिथम्स होते हैं जो ट्रैक करते हैं कि आपने पिछली दफ़ा कौन कौन सी ऑप्शन चूज़ की, आपका इंटरेस्ट क्या है, आप किस किस किस्म की चीज़ों को पसंद करते हैं, और फिर वो आपको अगली दफ़ा उन्हीं से ज़्यादा रिलेटेड चीज़ें ऑफ़र करता है। आ, उसके बाद क्या है, इसके अंदर store and enhance personal data आपका इसके अंदर चला जाता है कि आपकी रीडिंग प्रेफरेंसेस क्या हैं, आपका ट्रैक क्या है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या करती है कि वो रीड आउट कर लेती है कि आप का इंटरेस्ट किस तरफ है। उसके बाद क्या करती है, modify the reader content based on the intelligence. अब उसके अंदर ऑप्शंस तो बहुत हो सकती हैं, पर उन ऑप्शंस के बहुत होने के बावजूद क्योंकि आपका इंटरेस्ट जिस तरफ है वो सिर्फ आपको उसी किस्म की नेक्स्ट टाइम पे ऑप्शंस देना शुरू कर देती हैं। जैसे कि हम गेम्स खेलते हैं और आपको पता ही उन गेम्स में जब हम अपने करेक्टर को डेवलप करते हैं तो अगली दफ़ा हमें वही ऑप्शन या उससे रिलेटेड ज़्यादा फीचर्स मिल जाते हैं। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर जो इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है कि वो ये किस तरीके से चीज़ें देखती है, वो ये देखती है कि बच्चा कितनी देर गेम खेल रहा है या बच्चा कितनी देर किताब जो ऑनलाइन बुक है उसके ऊपर टाइम स्पेंड कर रहा है।
उसकी हिस्ट्री क्या है और उस रीडर का डाटा क्या है, उसको यूटिलाइज़ करते हुए वो उसके लिए एक पर्सनलाइज एक्सपीरियंस नेक्स्ट टाइम बना लेती है। अब इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं। इसके ड्रॉबैक में लिखा जाता है कि जो इसकी फाउंडेशन है ना फॉल्टी रीडिंग एंगेजमेंट मैट्रिक्स की, वो है, क्योंकि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बुनियादी तौर पे ये नहीं जान सकती कि बच्चा जो किताब पढ़ रहा है इस वक्त क्या वो किताब पढ़ भी रहा है या नहीं पढ़ रहा, और हम इसको यूनिवर्सली अप्लाई नहीं कर सकते और हम नहीं बता सकते कि ये रीडर जो अभी इस वक्त बिहेव कर रहा है जिस तरीके से एक ऐप के साथ, क्या वो हमेशा ऐसे ही करेगा या ये उसकी डेफिनेशन है। और कुछ एम्पेरिकल स्टडीज़ ने इसको आइडेंटिफाई भी किया है और बताया है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से बच्चों की जो रीडिंग क्रिएटिविटी है या उनकी जो ऑप्शंस को जब वो लिमिटेड कर देती है तो उससे उनकी रीडिंग में, उनकी चॉइस में, उनकी एजेंसी में फ़र्क पड़ता है। अब जो एल्गोरिथम है उसका, जब वो आइडेंटिफाई कर लेता है कि बच्चे का पिछली दफ़ा ये इंटरेस्ट था और उसने इतना टाइम दिया था तो अब मैं उसको ये आ, सिर्फ ऑप्शंस दूंगा, तो इस तरीके से वो लिमिटेशन बढ़ जाती है। इस ड्रॉबैक के अंदर एक चीज़ हमारे सामने ये आती है कि जो रीडर है, ज़रूरी नहीं है कि वो जो किताब पढ़ रहा है वो उसको एंजॉय भी कर रहा है। तो अगर एक रीडर अपने पेरेंट्स के साथ या टीचर के साथ वो किताब पढ़ रहा है और उसको एंजॉय नहीं कर रहा, तो हो सकता है अगली दफ़ा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसको वही उसका टाइम स्पैन देखते हुए और फीचर्स देखते हुए जो गाइडेड रीडिंग में था वही ऑप्शंस दे दे। इस तरीके से मिस इंटरप्रिटेशन हो सकती है कि बच्चा क्या चाहता है, उसकी एजेंसी क्या है, उसकी चॉइस क्या है किताब के बारे में। तो सम टाइम तो इट वर्क्स वेरी वेल, इसकी अपनी बहुत ढेर सारी क्वालिटीज़ हैं, और some time it doesn't work so good. इसका मतलब है इसके बारे में और पढ़ना चाहिए, और सीखना चाहिए, और सोचना चाहिए।